उनके नेता थे साम्यवादी विचार के होची मिन और सेना पती थे वो न्यूयेन जियब। 1945 में होची मिन ने स्वतंत्र वियतनामी गरतंत्र की घोशना की लेकिन युद्ध के बाद फ्रांस फिर से अपनी हुकूमत जमाना चाहता था और उसने प्रयास किया कि वियतनाम में उनके इक्षानुसार चलने वाले शासक होँ। लेकिन इस बीच संयुक्तराज अमेरिका ने इस शेत्र में साम्मेवाद के बढ़ते प्रभाव को देखकर निर्ने लिया कि वा फ्रांस की जगह लेगा और वियतनाम में उसके एक कटपुतली शासक को इस्थापित करेगा। वियतनाम का विभाजन किया गया और उत्तर वियतनाम पर साम्मेवादियों का अधिकार हुआ। और दक्षिन पर अमेरिकी प्रभाववाले इलाकों में एक पुराने राजा को शासक बनाया गया। अमेरिका ने दक्षिन वियतनाम को बचाने के बहाने वहाँ अपनी सेना तैनात की। उत्तर वियतनाम में जहां सामयवादी वियतमिन का नियंतरन था विस्तरत भूमी सुधार कारिकरम अपनाया गया इसके तहट वहां जमीदारी प्रथा समाप्त करके जोतने वाले किसानों को जमीन का मालिक बनाया गया और हर किसान कितनी जमीन रख सकता है इसकी सीमा बांदी गई इस कानून का क्रियानवन करते समय हजारों जमीदार मारे गए और उनके संपत्ति जब्त की गई इसका कुल नतीजा यह हुआ कि सदियों बाद वियतनाम के गरीब किसान और भूमी इन मजदूर जमीन के मालिक हो गए ये किसान अब वियतमिन्न के सबसे मजबूत समर्थक बन गए अमेरिका और सोवियत संग के बीच के इस परधा में वियतनाम एक मोहरा बनने लगा अमेरिका चाहता था कि वियतमिन्न को हरा कर उसके अधिनस्त सरकार स्थापित करें और दूसरी ओर सोवियत संग के वियतमिन्न सरकार को सैनिक सहायता दी ताकि वा युद में अमेरिका का सामना कर पाए अमेरिका ने बरबरता के साथ उत्तर वियतनाम पर बमवर्शा की यहां तक कि उसने एजेंट औरेंज नामक ऐसे घातक रासानिक खत्यारों का प्रियोग किया जिससे बहुत बड़े चेत्र पर दशकों तक घास भी नहीं उपआई लोगों को कुरूर्टा से मारने वाली बमवर्शा की तस्वीरों को देखकर दुनिया दहल गई वियतनाम के लोग भी बहुत ध्रुणता और बहादुरी के साथ लड़े दोनों और हजारों लोग मारे गए धीरे धीरे अमेरिका के लोगों में इस युद्ध के प्रती विरोध बनने लगा लाकों के तादात में अमेरिका के लोग वियतनाम युद्ध रोकने के लिए प्रदर्शन करने लगे इसमें वे लोग शामिल थे जो वियतनाम में लड़े थे और उसकी कुरूरता से दुखी थे अमेरिका को भी समझ में आने लगा कि वियतनाम युद्ध जीता नहीं जा सकता है 1974 में अंतता अमेरिका के राष्टपती निकसन ने घोशना की कि अमेरिका अपनी सेना वियतनाम से वापस बुला लेगा अमेरिका की सहायता के बिना दक्षिन वियतनाम की सरकार टिक नहीं पाई और 30 अप्रेल 1975 में देश के दोनों भागों का विलै हुआ वियतनाम में संसदिय लोकतंत्र इस्थापित हुआ मगर वहाँ पर केवल साम्यवादी दल और उसके सहयोग्यों की मानिता है अर्थात वहाँ बहुदली लोकतंत्र इस्थापित नहीं हुआ राज के हरंग पर साम्यवादी दल का वर्चस्व है और नागरिकों का अधिकार भी सीमित है अर्थात वियतनाम एक पूर्ण लोकतंत्रिक देश नहीं बन पाया चौथा अफ्रीका अफ्रीका के अधिकांश भाग पर ब्रिटेन और फ्रांस के उपनिवेश थे 1945 के बाद जहां ब्रिटेन एशिया के देशों को स्वतंत्रता देने के पक्ष में था वहीं अफ्रीका पर अपना नियंत्रन बढ़ाना चाहता था फ्रांस भी अपने अफ्रीकी उपनिवेशों को खोना नहीं चाहता था वी अपने उपनिवेशों को बनाय रखना चाहते थे या फिर उनकी स्वतंत्रता के बाद अपनी हितों की अधिक्तम रक्षा करना चाहते थे अफ्रीका में उपनिवेशों का सीधा नियंत्रन केवल तटी इलाकों के बंदरगाहों पर था और अंधुरूनी भागों पर इस्थानी वह कबिलाई मुख्याओं का नियंत्रन था इन मुख्याओं के नियुक्ति उपनिवेशी शासन करता था भारत की तरह वहां विस्तृत प्रशास्तिक व्यवस्था नहीं बनी उपनिवेशी सरकारों की अफ्रीका में आधुनिक सिक्षा के प्रसार के प्रति कोई दिल्चस्पी नहीं थी उन्होंने बहुत कम प्रात्मिक या उच्ची सिक्षा संस्थाओं के इस्थापना की थी इस कारण अफ्रीका में आधुनिक नोकरशाही या सिक्षित मध्यमवर्ग का विकास नहीं हो पाया आपको याद होगा कि इसी वर्ग ने भारत में समाथ सुधार, राश्ट्रे, वस्वतंत्रता आंदोलनों का सूत्रपात किया था लेकिन अफ्रीका में एक प्रबल और संगटित मध्यमवर्ग का विकास हुआ यह वर्ग मुखे रूप से रेलवे, खदान और बंदरगाहों में कारे रत था 1945 के बाद मजदूर वर्ग अपने अधिकारों तता अफ्रीका वगोरे मजदूरों के बीच समानता की मांगों को लेकर संगश करने लगे यह वर्ग पूरे अफ्रीका में फैला था, जो प्रारंभ में किसी देश विशेश का आंदोलन न होकर संपूर अफ्रीका के आंदोलनों का स्वरूप ले रहा था इसके चलते पूरे अफ्रीका महादूइप के लोगों में एकता और आपसी भायचारे और सामराज जिवाद विरोध की भावना उत्पन हुई 1956 तक फ्रेंच आधिपत्ति वाले उपनिवेशों में कोई स्थानी स्वशासन स्थापित नहीं था लेकिन अफ्रीकी लोगों को फ्रांस के संसत के चुनाओं में भाग लेने का सीमित अधिकार था अफ्रीका से कई प्रतिनिधी चुनकर फ्रांस के संसत में पहुँचे और मंत्री भी बने मगर अफ्रीका में स्वशासन नहीं था 1954 में वियतनाम में फ्रांस की पराजय का प्रभाव अफरीका पर भी पड़ा और उसी वर्ष अलजीरिया में फ्रांस के विरुद्ध युद्ध शुरू हुआ जो 1958 तक चलता रहा और अंतता फ्रांस को अलजीरिया को स्वतंत्रता देनी पड़ी